आज की कक्षा में हम प्रश्नावली तीन दशमलव दो हल करने जा रहे हैं। हमारा पहला प्रश्न है, अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा निम्नलिखित में से प्रत्येक संख्या का घनमूल ज्ञात कीजिए। आ, तो इसका मैं पांचवा प्रश्न ले रहा हूं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस संख्या का अभाज्य गुणनखंड करेंगे। अभाज्य गुणनखंड खंड करना आप पहले सीख चुके हैं। इससे पहले वर्गमूल वाले पाठ में भी हमने इसे बहुत अच्छी तरह से सीखा था। तो इस तरह से हम इसका अभाज्य गुणनखंड करते हैं। तो ये घनमूल का हमारा ये चिन्ह होता है इस तरह से।
आपको याद होगा वर्गमूल में हम ऐसा चिन्ह देते थे।
तो घनमूल में थोड़ा सा अंतर करेंगे कि ये जो ऐसे चिन्ह देते हैं, यहाँ पर एक तीन इसके यहाँ पर लगाएंगे तो ये घनमूल हो गया। इससे हम वर्गमूल का चिन्ह ये कहेंगे, ये है घनमूल का चिन्ह। इस गुणनखंड को, अभाज्य गुणनखंड को हम यहाँ पर लिखेंगे। तो यहाँ दो तीन बार है, दो गुना दो गुना दो, ये तीन बार हो गया। अब ये तीन कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। तो इसे हम यहाँ इस तरह से लिखते हैं, तीन गुना तीन, तीन गुना तीन, तीन गुना तीन गुना तीन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ये नौ। यह प्रक्रिया ठीक उसी तरह से है जिस तरह से हम लोग वर्गमूल में करते थे। आप याद कीजिए कि वर्गमूल में हम दो दो का जोड़ा या युग्म बनाते थे, लेकिन यहाँ घनमूल में हम तीन तीन का त्रिक बनाएंगे। एक ये त्रिक हो गया, एक तीन का समूह या त्रिक कहेंगे, ये एक त्रिक हो गया, ये एक त्रिक हो गया, ये भी एक त्रिक हो गया और ये भी एक त्रिक हो गया। अब प्रत्येक त्रिक के लिए हम इसमें से एक एक बाहर लाते हैं। तो ये इस त्रिक के लिए हमारा ये दो हो गया और इसके लिए अगले वाले के लिए ये तीन और फिर ये तीन और फिर ये तीन, इससे दो आ गया, इससे ये तीन, इसका तीन और इसका एक तीन। अब इसे गुना कर देंगे, दो तिहाई छः, छः तिहाई अट्ठारह, अट्ठारह तिहाई चौवन। तो हमारी जो संख्या दी गई थी इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, एक लाख संतावन हजार चार सौ चौंसठ, इसका हमारा घनमूल आ गया चौवन।
इसी तरह से हम अन्य प्रश्नों को भी हल करेंगे, अर्थात उनका घनमूल निकालेंगे।
प्रश्न संख्या दो, आकलन द्वारा निम्नलिखित पूर्ण संख्या का घनमूल ज्ञात कीजिए। इन प्रश्नों में हमें आकलन के द्वारा घनमूल निकालना है। तो आइए मैं पहला प्रश्न लेता हूं, एक हजार तीन सौ इकतीस। दी गई दी गई संख्या ये है हमारी एक हजार तीन सौ इकतीस। इसे अभी हम दाहिने ओर से समूह में बांटते हैं। पहला समूह हमारा हो गया है तीन तीन अंकों का समूह लेंगे। पहला हो गया ये तीन सौ इकतीस और दूसरा एक बच गया, ये दूसरा समूह हो गया। तो पहला समूह पहला समूह ये है तीन सौ इकतीस। यहां हम देख रहे हैं कि पहले समूह के इकाई में एक है तो इसके घनमूल के इकाई में भी एक होगा। चूंकि पहले समूह के इकाई का अंक इकाई का अंक ये एक है, इसलिए इसके घनमूल का इकाई अंक ये भी एक होगा। और और यही जो इकाई का अंक एक है, यही हमारी दी गई संख्या के घनमूल का भी इकाई अंक होगा। इसलिए दी गई संख्या के घनमूल का इकाई अंक बराबर एक। तो ये हमारा दी गई संख्या के घनमूल का इकाई अंक मिल गया। अब हम देखते हैं ये दूसरा समूह। तो दूसरा समूह हमारा है, दूसरा समूह ये एक है और हम जानते हैं एक का घन एक होता है, तो इसलिए हमारे दूसरे समूह के घनमूल का इकाई अंक एक है, इसलिए दूसरे समूह के घनमूल का इकाई अंक आ, ये एक है, इसलिए दी गई संख्या के घनमूल का दहाई अंक ये एक होगा। यहां हम देख रहे हैं कि पहला समूह के घनमूल का इकाई अंक हमारी दी गई संख्या के घनमूल का इकाई अंक होगा और दूसरे समूह के घनमूल का इकाई अंक जो है ये दी गई संख्या के घनमूल का दहाई अंक होगा। तो इस प्रकार हम देखते हैं, इसलिए हमारी जो दी गई संख्या है का घनमूल, दी गई संख्या का घनमूल का घनमूल बराबर इकाई में हमने देखा एक है और दहाई में भी आया एक, तो इस तरह हो गया ग्यारह। तो इस तरह से एक हजार तीन सौ इकतीस के आ, का आ, जो घनमूल होगा वो होगा ग्यारह। ठीक इसी तरह से हम अन्य प्रश्नों को भी हल करेंगे। प्रश्न संख्या दो का एक और प्रश्न ले रहा हूं, पांचवा। यह है पैंतीस हजार नौ सौ सैंतीस। तो हमारी दी गई संख्या है पैंतीस हजार नौ सौ सैंतीस। आइए इसे समूहों में बांटते हैं। पहला समूह हो गया हमारा यहां से ये नौ सौ सैंतीस और दूसरा पैंतीस। तो पहला समूह है हमारा नौ सौ सैंतीस। हम यहां देख रहे हैं कि इसके इकाई में सात है, तो इसका घनमूल का इकाई अंक क्या होगा? तीन होगा, क्योंकि हम जानते हैं कि तीन का अगर घन निकालते हैं तो तीन तिहाई नौ तिहाई सत्ताईस, तो इकाई में सात आता है। तो हमारा पहले समूह के घनमूल का इकाई अंक तीन हो गया, इसलिए दी गई संख्या के घनमूल का इकाई अंक तीन होगा। तो और दूसरा समूह हमारा है पैंतीस, तो पैंतीस हम देखते हैं तीन के घन से बड़ा है और चार के घन से छोटा है, तो हम ये जो छोटी वाली है तीन इसे ही लेंगे। तो दूसरे समूह के घनमूल का इकाई अंक हमारा आ गया तीन, इसलिए दी गई संख्या के घनमूल का दहाई अंक तीन होगा। आ, दूसरा समूह का जो इकाई अंक है ना, घनमूल का इकाई अंक है, वही हमारी दी गई संख्या के घनमूल का दहाई अंक होगा। इस तरह से हमें दी गई संख्या के घनमूल का इकाई और दहाई दोनों अंक मिल गया, तो इसलिए दी गई संख्या का घनमूल हमारा हो जाएगा इकाई में तीन और दहाई में भी तीन, यानी तैंतीस।
प्रश्न संख्या तीन। तीन संख्याएं दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में है। यदि तीनों संख्याओं के घनों का योग निन्यानवे हजार है तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। आइए इसे हल करते हैं। आ, सबसे हम लोग पहले हम लोग मान लेंगे, आ, मान लिया कि पहली संख्या, तीन संख्या है इसमें पहली को मानते हैं, आ, पहली संख्या आ, बराबर टू एक्स, दो के अनुपात में है इसलिए टू एक्स मान लेते हैं। आ, इसलिए हमारी जो दूसरी संख्या होगी, दूसरी संख्या ये हो जाएगी थ्री एक्स और तीसरी संख्या, तीसरी संख्या ये हो जाएगी फोर एक्स। तो प्रश्न में क्या दिया हुआ है, प्रश्न से तीनों घनों के योग बराबर ये निन्यानवे हजार है, अर्थात टू एक्स का घन जोड़ थ्री एक्स का घन जोड़ चार एक्स का घन, ये कितने के बराबर होता है, ये निन्यानवे हजार के बराबर है। या अब टू एक्स का क्यूब यानी घन, ये क्या हो जाएगा एट एक्स क्यूब, ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन या सत्ताईस एक्स क्यूब और ये हो जाएगा चौंसठ एक्स क्यूब बराबर निन्यानवे हजार। इस समीकरण को हम हल कर रहे हैं अभी। निन्यानवे एक्स क्यूब बराबर ये निन्यानवे हजार या एक्स क्यूब बराबर ये निन्यानवे हजार और ये निन्यानवे इधर आ जाएगा भाग में बटा निन्यानवे, तो ये आ जाएगा हमारा एक हजार। इसका अर्थ है कि x बराबर, x बराबर हो जाएगा एक हजार का घनमूल, एक हजार का घनमूल, यहाँ पर तीन लिखे हैं छोटे से, है? तो आ, इसे हम आ, इसका एक हजार का अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो ये आ जाएगा दस गुना दस गुना दस। तो इस त्रिक के जगह हम यहाँ पर लिखते हैं दस, तो x का मान हमारा आ गया दस, इसलिए पहली संख्या हो जाएगी टू इंटू टेन यानी ट्वेंटी। दूसरी संख्या ये हो जाएगी three into ten is equal to thirty और तीसरी संख्या आ, तीसरी संख्या हो जाएगी four into ten is equal to forty. तो ये तीनों संख्याएं हमें प्राप्त हो गई। प्रश्न संख्या चार, वह छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिससे उनहत्तर हजार एक सौ बीस को गुना करने से प्राप्त संख्या पूर्ण घन संख्या बन जाए। प्राप्त पूर्ण घन संख्या का घनमूल ज्ञात कीजिए। तो पहले की तरह सबसे पहले हम दी गई संख्या का अभाज्य गुणनखंड निकाल लेंगे। तो हमने पहले से निकाल लिया है, आप भी आप निकाल लेंगे चूँकि आप सीख चुके हैं। कई बार हम लोग वर्ग और वर्गमूल चैप्टर में ये कर चुके हैं और घन के चैप्टर में भी हमने अभाज्य गुणनखंड किया है। तो ये हमारा अभाज्य गुणनखंड हो गया। इसे हम उनहत्तर हज़ार एक सौ बीस को हम लिख सकते हैं दो गुना दो गुना दो, कितने बार है गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो गुना दो, देखें कितना हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। इसके बाद तीन तीन बार है, आ, तीन गुना तीन गुना तीन, इसके बाद पाँच। अब हम देख रहे हैं त्रिक बना के कि किस तरह से त्रिक बनता है, आ, कितने त्रिक बनते हैं। एक त्रिक ये हो गया, एक त्रिक ये हो गया, एक त्रिक ये हो गया, ये एक त्रिक हो गया। अब ये पाँच जो है इसका त्रिक नहीं बन रहा है। अगर हम इसे गुना कर दें पाँच गुना पाँच से तो इसका भी त्रिक बन जाएगा और ऐसी स्थिति में ये पूर्ण घन बन जाएगा। अभी ये पूर्ण घन नहीं है क्योंकि यहाँ ये तो त्रिक बन गया, इतने ये दो का बन गया, ये भी दो का, ये भी दो का, ये तीन का, लेकिन इस पाँच का त्रिक नहीं बन रहा है। तो पाँच का त्रिक बनाने के लिए हमको हमको इसे पाँच गुना पाँच यानी पच्चीस से गुना करना होगा। तो आ, ये जो पूछ रहा है कि वह छोटी संख्या ज्ञात कीजिए, है ना, जिससे इसे गुना करने से प्राप्त संख्या पूर्ण घन संख्या बन जाए। तो ये जो छोटी संख्या है हमें मिल गई, वो क्या है, पाँच गुना पाँच यानी पच्चीस। इसलिए अभिष्ट छोटी संख्या ये है 25, जिससे हमें इसे गुना करना है। और इसके बाद दूसरा है कि प्राप्त पूर्ण घन संख्या का घनमूल ज्ञात कीजिए। तो अब हम इसे 25 से गुना करेंगे तो पूर्ण घन संख्या मिल जाएगी। इसलिए आ, प्राप्त पूर्ण घन संख्या ये हो जाएगा, इसे हम गुना कर देंगे 25 से। आप 25 से इसे गुना करके देख लेंगे, ये आ जाएगा आपका एक सात दो आठ शून्य शून्य शून्य, है ना। ये जब आप इसे 25 से गुना करेंगे तो आपका ये गुणनफल आएगा। तो ये जो पूर्ण घन संख्या हमें चाहिए थी वो हमारी मिल गई। अब है घनमूल भी ज्ञात करना है, तो इस संख्या का हम घनमूल निकालते हैं। तो इसी तरह से आप अगर इसका गुणन अभाज्य गुणनखंड करेंगे या कहें कि यहाँ यहीं पर हम इसे गुना करके तो हमारा ये त्रिक बन जाएगा। आ, तो ये क्या हो जाएगा इसका, चलिए इसे मैं लिख देता हूँ। अब 25 से जब हमने गुना कर दिया तो ये इसका गुणनखंड क्या हो गया, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और ये फिर तो ये हमारा दो था नौ, नौ बार है ना। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इसके बाद तीन है तीन बार, तीन गुना तीन गुना तीन, इसके बाद ये पाँच, और हमने इसे पच्चीस से गुना कर दिया तो ये पाँच गुना पाँच। तो ये देखिए हमारा त्रिक बन गया है, एक ये त्रिक, एक ये त्रिक, ये त्रिक, एक ये त्रिक और एक ये ये त्रिक। तो इसका घनमूल हो जाएगा दो गुना दो गुना दो गुना तीन गुना पाँच। तो इसका इसे आप गुना करें, दो दूनी चार दूनी आठ, आठ तिहाई चौबीस, चौबीस पचे एक सौ बीस। तो इस दी गई जो ये जो प्राप्त पूर्ण घन संख्या है इसका घनमूल हमारा आ गया एक सौ बीस।